हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज इसमें हमारे पास आ चुका है Lava Agni 2 स्मार्टफोन, जो कि इंडिया के अपने ब्रांड लावा का है। हम बहुत टाइम से वेट कर रहे थे कि इंडिया का कोई अपना ब्रांड अच्छा सा फोन लेके आए, और यहाँ पर अगर आप देखेंगे दोस्तों, कर्व डिस्प्ले ग्लास बैक के साथ 20,000 के अंदर की प्राइस के लिए बहुत ही तगड़ा स्मार्टफोन यहाँ पर लावा ने लॉन्च किया है। आज इस वीडियो में मैं आपको इस फोन के 40 से ज्यादा अमेजिंग features बताने वाला हूं। तो अगर आप इस फोन में इंटरेस्टेड हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और मुझे बताइएगा नीचे कॉमेंट्स में कि आपको कौन से फीचर सबसे ज्यादा अच्छे लगे। चलिए जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं इस फोन के ऑलवेज ऑन डिस्प्ले फीचर के बारे में। ये फोन बहुत ही सुंदर कर्व्ड एमोलेड डिस्प्ले के साथ आता है। डिस्प्ले सेटिंग्स में अगर आप जाते हैं तो यहाँ पर आपको एओडी इनेबल करने का ऑप्शन मिल जाता है। ज्यादा एओडीज यहाँ पर आपको नहीं दिए गए, सिर्फ 3 ऑप्शंस आपको मिलते हैं, लेकिन इनमें से जो भी आप चाहें इसका आप कलर चेंज कर सकते हैं और डिस्प्ले मोड आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपको हमेशा देखना है या फिर एनर्जी सेविंग मोड में देखना है, मतलब कुछ टाइम के बाद ऑटोमेटिकली हाइड हो जाएगा। डिस्प्ले सेटिंग्स के अंदर ही यहाँ पर आपको एज लाइटिंग का फीचर भी दे रखा है। बाय डिफॉल्ट ये डिसेबल्ड है, लेकिन यहाँ पर काफी सारे कलर्स के बीच में से आप चूज कर सकते हैं कि कौन सा कलर आपको सेलेक्ट करना है। इवन यहाँ पर एप्स आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि किस किस ऐप की नोटिफिकेशंस के लिए आपको ये एज लाइटिंग को यूज करना है। फिंगरप्रिंट सेंसर की बात करें तो यहाँ पर आपको इन डिस्प्ले वाला दिया गया है। बाय डिफॉल्ट जो इन डिस्प्ले का फिंगरप्रिंट एनिमेशन है उसको भी आप चेंज कर सकते हैं। सेटिंग्स में सिक्योरिटी के अंदर बायोमेट्रिक्स के अंदर अगर आप फिंगरप्रिंट को सेलेक्ट करते हैं, यहाँ पर आपको अनलॉक एनिमेशन का ऑप्शन मिल जाता है। काफी सारे डिफरेंट ऑप्शंस आपको यहाँ पर दिए गए हैं, जो भी आपको अच्छा लगे उसको यहाँ से चूज कर सकते हैं। अगर आप नोटिस करेंगे तो इस फोन में बाय डिफॉल्ट जब आप लॉक स्क्रीन के ऊपर होते हैं, फोन की स्क्रीन बंद होती है, तो आपको फिंगरप्रिंट का आइकन यहाँ पर नहीं मिलता, तो आप इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट यूज नहीं कर पाते हैं। आपको पहले पावर की को प्रेस करना पड़ता है, उसके बाद आप यूज कर पाते हैं। इसको आप चेंज कर सकते हैं सेटिंग्स में। अगेन सिक्योरिटी के अंदर अगर आप फिंगरप्रिंट के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर आपको ऑफ स्क्रीन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट का ऑप्शन मिल जाता है। इसको बस आप एनेबल कर दीजिए। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो आपको लॉक स्क्रीन के ऊपर ही ये फिंगरप्रिंट का आइकन मिल जाएगा और यहाँ से ही अब आप directly in display fingerprint sensor को यूज कर पाएंगे। फिंगरप्रिंट सेंसर से रिलेटेड ही एक और बहुत अच्छा फीचर आपको क्विक लॉन्च का मिल जाता है। फिंगरप्रिंट सेटिंग्स के अंदर जब आप कोई भी फिंगरप्रिंट सेलेक्ट करते हैं जो कि आपने रजिस्टर कर रखा है, आप सिलेक्ट कर सकते हैं कि जब भी आप उस फिंगरप्रिंट से फोन को अनलॉक करें तो आप किस एप्लीकेशन को डायरेक्टली ओपन करना चाहते हैं। तो जैसे कि आप यहाँ पर देखेंगे, अगर मैं राइट थंब यूज करता हूं तो सिर्फ फोन अनलॉक होता है, कोई एप्लीकेशन ओपन नहीं होता। लेकिन अगर मैं लेफ्ट थंब से फोन को अनलॉक करता हूं तो फोन अनलॉक होने के साथ साथ व्हाट्सएप ऑटोमेटिकली ओपन हो जाता है। ऐसे ही आप किसी भी एप्लीकेशन को यहां पर सेलेक्ट कर सकते हैं। रिफ्रेश रेट की बात करें तो 120 हर्ट्ज का स्मूथ रिफ्रेश रेट इस फोन में आपको दिया गया है। सेटिंग्स में अगर आप डिस्प्ले के अंदर ही देखेंगे, यहां पर आपको स्क्रीन रिफ्रेश रेट का ऑप्शन भी मिल जाएगा। बाय डिफॉल्ट ये डायनामिक के ऊपर सेलेक्टेड है, मतलब ऑटोमेटिकली फोन स्विच करता रहता है 60 और 120 के बीच में। अगर आप चाहें तो इसको परमानेंटली 60 या 120 के ऊपर भी सेलेक्ट कर सकते हैं। कस्टमाइजेशन के भी बहुत सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। सेटिंग्स में अगर आप पर्सनलाइजेशन एंड वॉलपेपर के अंदर जाएंगे तो यहां पर आपको कस्टमाइज के अंदर थीम्ड आइकन्स का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। अगर आप सिस्टम यूआई के लिए कोई कस्टम कलर यूज कर रहे हैं तो वो कलर आप इस तरीके से आइकन्स के ऊपर भी अप्लाई कर सकते हैं। ये डेफिनेटली काफी सुंदर लगता है, ऑलमोस्ट सारे आइकन्स इसको सपोर्ट करते हैं। ऐप ड्रॉअर में ये काम नहीं करेगा, सिर्फ होम स्क्रीन के ऊपर आपको इसका इफेक्ट मिलेगा। यहाँ पर ही कस्टमाइजेशन के और भी काफी सारे ऑप्शन हैं, जैसे कि आइकन साइज अगर आपको चेंज करना है वो आप कर सकते हैं। फोन के अंदर अगर आप जाते हैं तो फोन साइज को बड़ा या छोटा आप कर सकते हैं, डिस्प्ले साइज को चेंज कर सकते हैं, या फिर टेक्स्ट को बोल्ड आपको करना है वो आप यहाँ से कर सकते हैं। इवन लॉक स्क्रीन के क्लोक स्टाइल को अगर आपको चेंज करना है उसका ऑप्शन भी यहाँ पर आपको दिया गया है। सबसे बढ़िया ऑप्शन जो यहाँ पर आपको कस्टमाइजेशन में मिलेगा वो है चार्जिंग एनिमेशन का। बाय डिफॉल्ट जो चार्जिंग एनिमेशन है वो भी काफी अच्छा है, लेकिन इसको अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो उसके भी तीन चार ऑप्शन यहाँ पर आपको दिए गए हैं, तो जो भी आपको अच्छा लगे वो भी आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं। और इतना ही नहीं दोस्तों, इस फोन में आइकन्स के लिए तो और भी बहुत अच्छा कस्टमाइजेशन दिया है। होम स्क्रीन के ऊपर लॉन्ग टैप करके अगर आप होम सेटिंग्स में जाते हैं तो यहाँ पर आपको किसी भी ऐप के आइकन और नाम को चेंज करने का ऑप्शन भी मिलता है। जैसे कि अगर आपको क्रोम, सेटिंग, साउंड रिकॉर्डर किसी भी ऐप का आइकन चेंज करना है या फिर अगर आपको किसी ऐप का नाम चेंज करना है वो आप यहाँ से कर सकते हैं। अगर आपके फोन में कोई ऐप है जो आप चाहते हैं किसी को पता नहीं चले तो उसका रूप बदल के भी आप अपने इस फोन में स्टोर उसको कर सकते हैं। एक और बहुत इंटरेस्टिंग सा फीचर यहाँ पर आपको shake to automatically align icons का दिया गया है। अगर आपके आइकन्स इस तरीके से होम स्क्रीन के ऊपर फैल रखे हैं तो आप फोन को इस तरीके से शेक कीजिए और आपके आइकन सारे अपनी जगह के ऊपर आ जाएंगे ऑटोमेटिकली। वो भी फीचर आप इसमें यूज कर सकते हैं। होम स्क्रीन का एक और फीचर जो मुझे अच्छा लगता है वो है लार्ज फोल्डर्स का। अगर आपने होम स्क्रीन के ऊपर कोई फोल्डर सेटअप किया है, इसके ऊपर अगर आप लॉन्ग टैप करते हैं तो आप इसको show as large folder select कर सकते हैं, जिसके बाद आप देखेंगे फोल्डर का साइज बड़ा हो जाता है। फायदा यहां पर यह होता है कि जो ऊपर की आठ एप्लीकेशंस हैं उनको अब आप डायरेक्टली ओपन कर सकते हैं बिना इस फोल्डर को ओपन किए, और अगर आपको कोई और ऐप को यूज करना है तो आप डायरेक्टली इसके ऊपर भी टैप कर सकते हैं। एक ऐसा फीचर जो आप में से ज्यादातर लोगों को पसंद आता है वो है बैकग्राउंड स्ट्रीम का। वो फीचर भी आपको इस फोन में मिल जाता है और उसके लिए आपको कोई भी एक्स्ट्रा चीज एनेबल नहीं करना है। अगर आपने किसी भी ऐप में कोई वीडियो प्ले कर रखा है, बस आपको कंट्रोल सेंटर में जाना है और ये बैकग्राउंड स्ट्रीम के ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपकी ऐप जो है वो क्लोज हो जाएगी, लेकिन जो म्यूजिक है वो बैकग्राउंड में प्ले होता रहेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं YouTube is playing in the background, और यूट्यूब को अगर आप ओपन करेंगे तो आप देख पाएंगे वीडियो अभी भी प्ले हो रहा है। ये यूट्यूब प्रीमियम जैसा एक फीचर है जो कि वैसे पेड है, लेकिन यहाँ पर आप फ्री में यूज कर सकते हैं। इस फोन में आप एक ऐप साइड बार भी एनेबल कर सकते हैं जो कि बाय डिफॉल्ट डिसेबल है। सेटिंग्स में अगर आप स्पेशल फंक्शंस के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर नीचे आपको साइड एप्लीकेशन बार को एनेबल करने का ऑप्शन मिलता है। इसके बाद अगर आप किसी भी एज से इस तरीके से स्वाइप करके होल्ड करते हैं तो इस तरीके का एक एप्लीकेशन बार एनेबल कर सकते हैं। अगर आप थ्री डॉट्स के ऊपर टैप करेंगे तो आप पूरी एप्लीकेशंस भी देख सकते हैं और जिस भी एप्लीकेशन को चाहें उसको ओपन कर सकते हैं। इस फोन में ऐप लॉक का सपोर्ट आपको नेटिव तरीके से मिल जाता है, कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन यूज करने की जरूरत नहीं है। सेटिंग्स में सिक्योरिटी के अंदर अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको ऐप लॉक का ऑप्शन मिल जाएगा। इसका आप एक पासवर्ड सेटअप कर सकते हैं। उसके बाद जिस भी ऐप को आप सेलेक्ट करेंगे वो ऐप आपकी एनक्रिप्ट हो जाएगी। बेसिकली उस ऐप को अगर आप ओपन करते हैं तो बिना उस पासवर्ड के आप उस एप्लीकेशन को ओपन नहीं कर सकते हैं।
इवन अगर आप रिसेंट्स विंडो में जाते हैं वहां पर भी एप्लीकेशन एनक्रिप्टेड लिखा आता है, तो कोई भी डाटा यहां पर शो नहीं होता। तो बहुत ही अच्छे तरीके का ऐप लुक यहां पर आपको मिल जाता है। बहुत सारे लोग डुअल ऐप्स का फीचर यूज करते हैं, इस फोन में आपको वो फीचर भी दिया गया है। सेटिंग्स में स्पेशल फंक्शन के अंदर आपको क्लोन व्हाट्सएप का फीचर दे रखा है। अब यहां पर ये इंटरेस्टिंग चीज है कि सिर्फ व्हाट्सएप के लिए आप डुअल ऐप्स का फीचर यूज कर सकते हैं, सिर्फ व्हाट्सएप को आप यहां पर क्लोन कर सकते हैं। अगर मैंने इसको एनेबल किया, यहां पर आप देखेंगे व्हाट्सएप का एक एक्स्ट्रा ऐप मेरे पास बन गया है जिसमें अब एक दूसरा अकाउंट मैं लॉगिन कर सकता हूं। शॉर्टकट्स यूज करना अगर आपको अच्छा लगता है तो सेटिंग्स में एक स्मार्ट टच का भी ऑप्शन दे रखा है, इसको अगर आप एनेबल करते हैं तो इस तरीके का एक बोल यहाँ पर एनेबल हो जाता है। इसको आप जेस्चर मोड में भी यूज कर सकते हैं या फिर मेन्यू मोड में भी इस तरीके से यूज कर सकते हैं काफी सारे शॉर्टकट्स को यूज करने के लिए। अब वैसे तो ये एक 5G smartphone है, 5G की कनेक्टिविटी भी इस फोन में काफी अच्छी है, लेकिन मुझे ये चीज बहुत अच्छी लगी कि अगर आप 4G भी यूज करते हैं तो आपको 4G प्लस कैरियर एग्रीगेशन का सपोर्ट दिया गया है। अप टू 3 CA का सपोर्ट आपको मिल जाता है और बहुत अच्छे तरीके से काम करता है। तो अगर आप 4G भी यूज करते हैं तो आपको अच्छा नेटवर्क स्पीड यहां पर मिल जाएगा। उसी के साथ वाईफाई टेथरिंग का फीचर भी आपको इस फोन में दिया गया है, मतलब कि जब आपका वाईफाई ऑन है, अगर आप हॉटस्पॉट को ऑन करते हैं तो आपका वाईफाई बंद नहीं होता, बल्कि इस हॉटस्पॉट की मदद से आप वाईफाई को आगे शेयर कर सकते हैं दूसरे डिवाइसेस के ऊपर। तो एक तरीके से अपने फोन को आप वाईफाई एक्सटेंडर की तरह भी यूज कर सकते हैं। इस फोन की दोस्तों परफॉर्मेंस भी काफी ज्यादा अच्छी है। अगर आप गेमिंग करते हैं, बीजीएमआई प्ले करते हैं, वो भी इस फोन में आप काफी अच्छे से कर सकते हैं। इवन इस फोन के अंदर गेम बूस्टर आपको दिया गया है जिसके अंदर से आप काफी सारी सेटिंग्स चेंज कर सकते हैं, जैसे कि गेमिंग एक्सेलरेशन का एक मोड है, गेम साइड बार आप एनेबल कर सकते हैं। उसी के साथ परफॉर्मेंस में अगर आप जाते हैं तो परफॉर्मेंस ऑप्टिमाइजेशन एनेबल कर सकते हैं, परफॉर्मेंस एनहेंसमेंट को एनेबल कर सकते हैं। साइड बार की अगर आप बात करें तो कुछ इस तरीके का साइड बार है जिसके अंदर से आप कॉल्स को बैकग्राउंड में एक्सेप्ट कर सकते हैं, शील्ड नोटिस एनेबल कर सकते हैं ताकि कोई नोटिफिकेशन ना आए, कॉल्स को रिजेक्ट कर सकते हैं, स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो ऐसे काफी सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पर भी मिल जाते हैं। सेटिंग्स में दोस्तों अगर आप डिस्प्ले के अंदर होम स्क्रीन सेटिंग्स में जाते हैं, यहाँ पर एक और अच्छा ऑप्शन आपको डेस्कटॉप मोड का दिया गया है। अगर आपको याद हो पहले कुछ फोन्स में आपको ऑप्शन मिलता था कि सारे ऐप्स आपके होम स्क्रीन के ऊपर रहेंगे, कोई ऐप ड्रॉअर उन फोन्स में नहीं होता था। वो मोड अगर आपको यूज करना है तो वो मोड भी आप यहाँ पर होम सेलेक्ट करके यूज कर सकते हैं। डिस्प्ले सेटिंग्स के अंदर ही आपको नेटवर्क स्पीड को एनेबल करने का ऑप्शन भी मिल जाएगा। बाय डिफॉल्ट नेटवर्क स्पीड आपको स्टेटस बार में नहीं दिखाई देता है, लेकिन इसको एनेबल करके यहाँ पर आपका नेटवर्क स्पीड आना शुरू हो जाएगा। उसी के साथ बाय डिफॉल्ट अगर आप देखेंगे तो आपको ये 3 बटन नेविगेशन इस फोन में दिया गया है। अगर आप जेस्चर नेविगेशन यूज करना चाहते हैं वो भी इस फोन में काफी अच्छे से काम करेगा। सेटिंग्स में नेविगेशन बार के अंदर आपको बस जेस्चर नेविगेशन को एनेबल कर देना है और उसके बाद आप जेस्चर नेविगेशन को इस फोन में काफी अच्छे से यूज कर पाएंगे। सेटिंग्स में अगर आप प्राइवेसी के अंदर जाएंगे तो यहाँ पर एक अच्छा ऑप्शन आपको प्राइवेसी डैशबोर्ड का मिल जाता है। यहाँ से आप मॉनिटर कर सकते हैं कि कौन-कौन सी परमिशन को किस-किस ऐप ने यूज किया है। जैसे कि मुझे देखना है कि लोकेशन की परमिशन को किस ऐप ने यूज किया, तो मैं यहाँ पर देख सकता हूं कि नेट मॉन्स्टर जो ऐप है वो लोकेशन परमिशन को यूज कर रहा है। अगर मुझे यहाँ पर कोई ऐसी ऐप दिखती है जिसको मुझे वो परमिशन नहीं देना, उसका परमिशन मैं यहाँ से हटा भी सकता हूँ। सेटिंग्स में स्पेशल फंक्शन के अंदर आपको एक स्मार्ट आंसर का ऑप्शन भी दिया गया है। इसको अगर आप एनेबल करते हैं तो आप बिना कोई बटन प्रेस के कॉल्स को आंसर कर सकते हैं। जस्ट जब भी आपको फोन आता है अपने फोन को कान के पास ले जाइए और कॉल ऑटोमेटिकली आंसर हो जाएगी। यहाँ पर ही एक और बढ़िया ऑप्शन आपको क्विकली ओपन कैमरा का दिया गया है। ये एक शॉर्टकट है कैमरा को जल्दी से ओपन करने के लिए। आपको बस पावर की को दो बार टैप करना है और इस तरीके से आपका कैमरा ऐप आप किसी भी स्क्रीन से डायरेक्टली ओपन कर सकते हैं। यहाँ पर ही एक और बढ़िया शॉर्टकट मुझे डबल टैप टू लॉक का लगता है। फोन को लॉक करने के लिए आप होम स्क्रीन के ऊपर कहीं भी इस तरीके से डबल टैप कर सकते हैं और बिना पावर की को यूज किए आप बड़ी आसानी से फोन को लॉक कर सकते हैं। यहाँ पर एक और ऑप्शन दोस्तों आपको स्क्रीन नोटिफिकेशन का भी मिलता है। अगर आप चाहते हैं कि फोन के ऊपर जब भी कोई नोटिफिकेशन आए तो आपके फोन की स्क्रीन वेकअप हो और आपको वो नोटिफिकेशन दिखाई दे, तो आप इस फीचर को एनेबल कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट अगर मैं बात करूं तो जब भी कोई नोटिफिकेशन आता है सिर्फ एक साउंड प्ले होता है, आपके फोन की स्क्रीन वेकअप नहीं होती है। तो उस चीज के लिए आप इस फीचर को एनेबल कर सकते हैं। अगर एक से ज्यादा लोग इस फोन को यूज करने वाले हैं दोस्तों, तो इस फोन में आप मल्टीपल यूजर्स भी सेटअप कर सकते हैं। सेटिंग्स में सिस्टम के अंदर आपको मल्टीपल यूजर्स का ऑप्शन मिल जाता है। आपको बिल्कुल ऐसा फील होगा कि दो डिफरेंट फोन्स आप यूज कर रहे हैं, क्योंकि home screen setup, accounts, apps, settings, हर चीज आप दोनों यूजर्स के लिए डिफरेंट सेटअप कर पाएंगे। उसी के साथ वर्चुअल रैम एक्सपेंशन का फीचर भी आपको यहाँ पर दिया गया है। सेटिंग्स में अबाउट फोन के अंदर अगर आप रैम के अंदर जाएंगे तो यहाँ से आप उस चीज को एनेबल कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट छह जीबी रैम को एनेबल करके यहाँ पर दिया गया है। मैक्सिमम आप यहाँ पर आठ जीबी तक वर्चुअल रैम को एनेबल कर सकते हैं। उसी के साथ दोस्तों स्क्रोलिंग स्क्रीनशॉट्स का सपोर्ट भी आपको दिया गया है। जब भी आप कोई नॉर्मल स्क्रीनशॉट कैप्चर करते हैं तो यहाँ पर इस आइकन को आपको टैप करना है। उसके बाद आप इस तरीके से बड़ी आसानी से अगर आप एक लॉन्ग विंडो को एक ही स्क्रीनशॉट में कैप्चर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। कैमरा के भी कुछ बड़े अच्छे features इस फोन में हैं, वो भी आपको बता देता हूं। सबसे पहले अगर मैं वीडियो features की बात करूं दोस्तों, यहाँ पर काफी सारे अच्छी सेटिंग्स हैं। आप यहाँ पर EIS mode enable कर सकते हैं स्टेबलाइजेशन के लिए। वीडियो में अगर आपको ऑडियो रिकॉर्ड नहीं करना तो यहाँ से आप माइक्रोफोन को बंद कर सकते हैं। इवन जो फ्लिकरिंग होती है वीडियोस के अंदर डिफरेंट लाइटिंग कंडीशन की वजह से, उसको भी आप कम कर सकते हैं अगर आप ये एंटी फ्लिकर का मोड यूज करते हैं। फोटो मोड्स की बात करें तो यहाँ पर आपको एक डेडिकेटेड नाइट मोड मिल जाता है। नॉर्मल फोटो मोड के अलावा आपको यहाँ पर पोर्ट्रेट मोड भी दिया गया है अगर आप बैकग्राउंड में बुके मोड को एनेबल करना चाहते हैं। उसी के साथ आपको ब्यूटी मोड भी यहाँ पर दिया गया है। एक और फोटोज का मोड जो यहाँ पर दिया गया है वो है फिल्म मोड, जिसके अंदर आपको डिफरेंट डिफरेंट फिल्म्स वाले फिल्टर्स देखने के लिए मिल जाते हैं। अब इनकी मदद से आप फोटो को थोड़ा एस्थेटिक बना सकते हैं, काफी डिफरेंट सा लुक आ जाता है, तो वो भी आप यहाँ से यूज कर सकते हैं। और क्योंकि यहाँ पर प्राइमरी कैमरा जो है वो 50 मेगापिक्सल का है, तो मोर के अंदर यहाँ पर आपको अल्ट्रा एचडी मतलब कि हाई रेजोल्यूशन मोड भी मिल जाएगा अगर आप एक्चुअल 50 मेगापिक्सल की फोटो कैप्चर करना चाहते हैं। मोर मोड्स के अंदर ही अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको स्लो मोशन वीडियोस का ऑप्शन भी दिया गया है।
हालांकि यहाँ पर क्वालिटी को आप चेंज नहीं कर सकते हैं, एफपीएस आप चेंज नहीं कर सकते हैं और सिर्फ रियर कैमरा से ही आप स्लो मोशन वीडियोस कैप्चर कर सकते हैं। उसी के साथ यहाँ पर आपको मैक्रो मोड भी मिल जाता है, क्योंकि मैक्रो के लिए आपको एक डेडिकेटेड लेंस बैक में दिया गया है, तो मैक्रो मोड अगर आपको यूज करना है उसके लिए आप ये डेडिकेटेड मोड यूज कर सकते हैं। इवन प्रो मोड का सपोर्ट आपको यहाँ पर मिल जाता है, लेकिन अगेन अगर आप देखेंगे सिर्फ फोटोज के लिए आप इसको यूज कर सकते हैं और सिर्फ रियर कैमरा के लिए आप इसको यूज कर सकते हैं, फ्रंट कैमरा के लिए यूज नहीं कर सकते हैं। और मुझे लगा कि प्रो मोड के अंदर ऑप्शंस भी थोड़ी लिमिटेड हैं, रो फोटोज वगैरह आप यहाँ पर कैप्चर नहीं कर सकते हैं। फोटोज मोड में अगर आप सेटिंग्स में जाते हैं तो एक और ऑप्शन यहाँ पर आपको लॉन्ग प्रेस का मिल जाता है। यहाँ से आप चूज कर सकते हैं कि अगर आप शटर बटन को लॉन्ग प्रेस करते हैं तो आपको कंटिन्यूअस बर्स्ट फोटोज कैप्चर करनी है या फिर आपको शॉर्ट वीडियो कैप्चर करनी है, तो वो भी आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। और बता दूं दोस्तों, ये जो कैमरा का लेआउट है इसको भी आप पूरा कस्टमाइज कर सकते हैं। अगर आप सेटिंग्स में यहाँ पर कस्टमाइज के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर आप फंक्शन लेआउट को चेंज कर सकते हैं, मोड लेआउट को चेंज कर सकते हैं कि आपको पैनल में देखना है या फिर मोड्स का टैब देखना है। उसी के साथ जो कलर है यूआई का कैमरा के अंदर उसको भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अभी के लिए इस वीडियो में यही था। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में कि आपको कौन सा फीचर सबसे ज्यादा अच्छा लगा। चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप ऐसी और अमेजिंग वीडियोस देखना चाहते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।